नमस्कार दोस्तों, एक Ayurveda में आपका स्वागत है। दोस्तों, जो बीमारी चाइना से चली थी आज वो पूरे विश्व में फैल चुकी है, लेकिन चाइना से लगभग खत्म हो चुकी है। दोस्तों, चाइना ने इसको रोकने के लिए जो प्रयास किए गए आज उसी पे हम चर्चा करेंगे। दोस्तों, चाइना में ट्रेडिशनल चाइनीज मेडिसिन है यानी टीसीएम। दोस्तों, एक ऐसी पैथी जो कि लोकली होती है, जैसे हमारे यहाँ आयुर्वेद होती है उसी तरह चाइना में ट्रेडिशनल चाइनीज मेडिसिन चलती है, जो कि आयुर्वेदिक के समांतर या आयुर्वेदिक की जैसी होती है, जिसमें जड़ी बूटियों से इलाज किया जाता है। तो दोस्तों, कोरोना पे काबू पाने के लिए लगभग फरवरी बीच के ही दिनों में और ट्रेडिशनल चाइनीज मेडिसिन पे काफ़ी शोध हुए। उन शोध से पता चला कि ये जितने भी वायरस होते हैं उन पे काबू पाने के लिए, रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए ट्रेडिशनल मेडिसिन बहुत ही कारगर होती है। दोस्तों, उसी की तर्ज पे उन्होंने 92% मरीजों को ठीक किया। उसके लिए उन्होंने कई तरह के ग्रेन्यूल्स बनाए, कई तरह के जो डेकोशन या काढ़े होते हैं वो बनाए और इंजेक्शन भी तैयार किए। दोस्तों, ये न्यूज़ 24 मार्च के चाइना डेली अखबार में भी छपी। दोस्तों, वहाँ पे बताया गया है कि 92% लोगों को टीसीएम के द्वारा इलाज किया गया, यानी ट्रेडिशनल मेडिसिन ऑफ चाइना। तो इसी हिसाब से उनको इलाज किया गया। तो दोस्तों, हमारे यहाँ भी आयुर्वेद का काफ़ी प्रचार है और आयुर्वेद के काफ़ी विशेषज्ञ बैठे हैं, तो उन्होंने भी आयुष मंत्रालय की गाइडलाइन के अनुसार पूरे भारतवर्ष में काम चालू कर दिया है और इसके तहत लोगों की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाने के लिए वो कई तरह के प्रिकॉशन अपनाए जा रहे हैं। तो उसी का प्रयोग करके दोस्तों गुजरात सरकार ने भी बहुत अच्छा फैसले लिए हैं। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ एक क्लिप जिसमें गुजरात के मुख्य स्वास्थ्य सचिव के बयान।
आयुष मंत्रालय के जितने भी गाइडलाइंस हैं उसको ध्यान में रखते हुए हमने खास करके जो हमारे अलग-अलग क्वारंटीन सेंटर्स में थोड़े ऐसे पेशेंट्स जो एसिम्टोमेटिक थे पर उनकी तैयारी थी, कंसेंट थी आयुर्वेदिक उपचार अपनाने के लिए, तो इसमें हमें आयुर्वेदिक तरीका जो है 5102 जितने पॉजिटिव केसेस पर भी ट्राई किया है और होम्योपैथी 1688 जितने लोगों में ट्राई किया है और ये खास क्वारंटीन सेंटर्स में था। और इसमें से पाया गया है कि इसके बाद ऐसे जो केसेस पहले क्वारंटीन में थे और उसके बाद चेक होता है कि ये पॉजिटिव हैं या नेगेटिव, तो इन सब केसेस में एक ये रिज़ल्ट आया है कि इसमें से 14 दिन के बाद कोई भी पॉजिटिव नहीं आया है। हालांकि इसे एक अनुसंधान में प्रॉपर इसका जो रिगरस बांध करके वो करने की कार्रवाई भी चल रही है। ये जैसे अभी बताया गया पॉजिटिव पेशेंट्स के कांटेक्ट में आए थे ऐसे वाले ये करीबन 6800 जितने लोग थे जिनका हमने इस तरह से आयुष पद्धति का अपनाने के लिए उनकी सम्मति के साथ एक कोशिश की थी और इसके बाद इसमें से कोई पॉजिटिव नहीं हुआ। और इसी तरह से धीरे-धीरे जो पॉजिटिव हो चुके हैं उनके लिए भी हम ये अगर उनकी सम्मति हो और एसिम्टोमेटिक हो, जिनमें सिम्टम्स नहीं है, तो उनकी सम्मति लेके रोग प्रतिकारक शक्ति बढ़ाने के लिए आयुष के जो मेथड्स हैं उसे अपनाने का निर्णय भी हम लोग ले रहे हैं और हमें विश्वास है कि उससे भी हमारी जो डिस्चार्ज रेट है और जो हमारे इम्यूनिटी लोगों की है उसमें काफ़ी हद तक सुधार आ सकता है।
तो ये थे गुजरात के मुख्य स्वास्थ्य सचिव के बयान। चलिए दोस्तों, आज हम आपको एक बेहतरीन औषधि बना के दिखाते हैं जिसका प्रयोग करके अगर आपके कैसे भी छाती में कफ चिपक गया हो, फेफड़ों में सांस लेने में तकलीफ हो रही हो और कफ बाहर निकलने की कोशिश कर रहा है लेकिन बाहर नहीं आ रहा है, बार बार जुकाम आपको लग रही है, बार बार खांसी आ रही है, सूखी गीली जैसी भी खांसी आ रही है, उसमें यह बहुत काम करेगा। इस औषधि का नाम है गोजिव्यादि क्वाथ। दोस्तों ये औषधि बहुत ही बेहतरीन है, इसके रिजल्ट भी बहुत अच्छे हैं। जो खांसी किसी दवाई से ठीक ना हो रही हो, इसके प्रयोग से बिल्कुल ठीक होगी। इसमें डाली जाती हैं सोलह तरह की औषधियाँ जिनका प्रयोग करके आप फ़ायदा उठा सकते हैं। और इसमें जो औषधियाँ डाली जाती हैं दोस्तों वो बहुत ही लाजवाब हैं। तो आपको एक एक करके मैं उस औषधि को भी दिखाता हूँ। जो पहली औषधि है उसका नाम है गांजवा, दूसरी है मुलेठी जैसे मुद्यष्टि बोलते हैं, गले के लिए बहुत अच्छी है। यह है सौंफ। दोस्तों सब तरावट वाली औषधियाँ हैं। यह है मुनक्का जो कि आपके कफ को बाहर निकालते हैं। अगर आपको खांसी आ रही है, कफ नहीं निकल रहा है तो उसको भी ठीक करती है। अंजीर, Unnava, Unnava भी एक बेर की तरह होता है, इसकी गुठली बहुत छोटी होती है। और ये है अडूसा जिसे Vasa कहा जाता है, और ये है जूफा। दोस्तों ये सारी औषधियाँ सभी कफ को निकालने के लिए हैं, सभी सर्दी जुकाम बुखार को ठीक करने वाली औषधियाँ हैं। ये लसोड़े जिसे लहसुआ बोलते हैं, और ये औषधि अगली हमारी है खूबकला, ये खूबकला का भी इसमें प्रयोग किया गया है। तो दोस्तों ये औषधियाँ सारी इम्यूनिटी पावर को भी बढ़ाती हैं, कफ को बाहर भी निकालती हैं और बुखार को भी ठीक करती हैं। तो ये सारे सिम्टम आजकल की बीमारियों में ज़्यादातर मिलते हैं। ये है हंसराज जो कि हंसपदी नाम से भी जानी जाती है, तालाबों के आसपास खूब पाई जाती है और इसका इसमें प्रयोग किया गया है। ये है गुलबनस्सा। दोस्तों गुल वनसफा कफ को निकालने की बहुत ही शानदार यूनानी औषधि है जिसका प्रयोग यूनानी मेडिसिन शरबत वनस्सा में किया जाता है। ये है अलसी जिसको बहुत अच्छी औषधि है दोस्तों, खर्च सर्दी जुकाम खांसी में अच्छा काम करती है। और ये है खतमी की जड़, खतमी की जड़ का इसमें प्रयोग किया जाता है। छोटी व बड़ी कटेरी जो Kantakari होती है, छोटी और बड़ी दोनों इसमें प्रयोग की जाती हैं। और काली मिर्च, कुल मिला के इन सोलह औषधियों का प्रयोग करके ये औषधि तैयार की जाती है। दोस्तों पहली पंद्रह औषधि लेनी होती है दस दस ग्राम, और जो सोलहवीं औषधि होती है वो लेनी होती है पाँच ग्राम। तो दोस्तों क्वाथ बनाने की जो विधि आपको पता है, सभी औषधियों को मोटा दरदरा कूट लें, कूटने के बाद उनको सबको मिला दें और मिलाने के बाद दोस्तों एक व्यक्ति के लिए 10 ग्राम की मात्रा लें और उसमें 16 गुना पानी मिलाएं, फिर उसको उबालें।
जब पानी चौथाई भाग शेष रह जाए तो उसका सेवन कर सकते हैं। दोस्तों, इस औषधि का सेवन करने का तरीका भी वैसे ही सिंपल है। खाने खाने के पहले या बाद, आधे घंटे पहले या बाद आप इसको 20 से 40 ml तक सेवन कीजिए और गुनगुना सेवन करके इसका फ़ायदा उठा सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी सिंपल सी औषधि जिसका नाम है गोजिव्यादि क्वाथ, जिसका प्रयोग करके आप बेझिझक फ़ायदा उठा सकते हैं। जिनकी खांसी ठीक नहीं हो रही, जुकाम जिनको ठीक नहीं हो रही, उन व्यक्तियों को एक बार इस औषधि को ज़रूर ट्राई करना चाहिए। इसको आप उपयोग करेंगे तो निश्चित रूप से आपकी खांसी, जुकाम, नज़ला, बुखार जैसी बीमारियों से आपको ज़रूर फ़ायदा मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, लगभग आज के वीडियो आपके लिए लाभप्रद होगा, हम ऐसी आशा करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए ताकि हर व्यक्ति पास ये सूचना पहुंच पाए।